गुड इवनिंग मेरे भाई, नमस्कार आप सभी को और आप सबसे माफी मांगना चाहूँगा क्योंकि आज आपकी टाइमिंग में बदलाव है और मैं लेट हूँ, मैं बहुत लेट हूँ। रीजन यही है पाजी कि थोड़ा सा एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है। एक्चुअली दो बड़े प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है। जो एक बड़ा प्रोजेक्ट है वो आपकी ग्रामर की बुक है, उसके लिए मैंने आज सारे जो है मैं पूरी की पूरी इसको गो थ्रू कर रहा था प्रूफ रीड, तो उसके जो एरर्स ठीक कराने थे वो सारे टाइपिस्ट को बुलाया हुआ था मैंने अपने, तो उनसे साथ अभी मैं बैठा था, तो वो बीच में मैं ट्यूनिंग नहीं तोड़ना चाह रहा था। दूसरा एक कारण है जो कल सुबह जो है आप लगाओ 11 बजे, कल सुबह 11 बजे एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो आने वाली है, वो यूट्यूब पर देखिएगा, वो भी आज की मेहनत में इंक्लूडेड है। वो भी वीडियो मैंने अभी जो है शूट की उसको बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, और हमारी टीम ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से उस पर मेहनत की है, तो उसमें पूरी की पूरी लाइफ जर्नी मेरी आपको दिख जाएगी कल सुबह 11 बजे। एक अलग से ही अनोखी वो है चीज़ें, वो उसमें देखेंगे आपको, तो उस पर मेहनत लगी थी। चलिए शुक्रिया आपका इंतजार करने के लिए। तब तक आप लोगों ने कुछ पढ़ लिया होगा। आइए सर पढ़ाई लिखाई की करते हैं बातें और पढ़ते हैं, चालू करते हैं अपनी क्लास। तो इस हफ्ते थोड़ा सा बस ये हेक्टिक शेड्यूल है जिसको सर फॉलो अप करेंगे। भाई बहुत ये बेटा प्रैक्टिस बैच और ये बैच है, शानदार तरीके से आप बैचेज ले लीजिएगा। जिसको फाउंडेशन बैच चाहिए वो है, जिसको प्रैक्टिस बैच चाहिए आग लगा देंगे। सारी ग्रामर, सारी वोकैब, सारा कॉम्प्रिहेंशन, सारा topic wise mix practice, mock test, previous year updated question, मतलब दाएँ बाएँ नहीं जाना, बस भैया जयदीप सर के पास से आना। <laughs> और कल भाई 11 बजे आप सभी वीडियो देखिएगा और लाइक और मैक्सिमम से शेयर कीजिएगा, एक तगड़े वाला, ठीक है। चलिए जी आइए पढ़ते हैं भैया। लाइव हो गई है वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और बहुत सारे आपके दोस्त मित्रगण होंगे जो ये सोच के बैठे होंगे शायद आज क्लास ऑफ ही कर देंगे सर, ठीक है। और मेरी भी खुद दिमाग में ये थी शायद आज ऑफ होगी, लेकिन फाइनली बहुत मेहनत के साथ क्लास आपकी लाइव है। चलिए पाजी, पहला जो वर्ड है वो है डिसिपेशन। मैं इसका हिंदी मीनिंग लिख दूंगा, आज मैंने अभी थोड़ी जल्दी आपका कंटेंट तैयार करना था तो हिंदी टाइपिंग मैंने की नहीं। डिसिपेशन का मतलब क्या होता है? देखो बेटा, डिसिपेशन दो तरीके से आप देखते हो। अगर मैं इसको याद कराने की कोशिश करता हूं तो आप ये देखो, किसी चीज के लिए, किसी चीज के लिए जब आप पैशनेट होते हैं तो आप उस चीज को पाना चाहते हैं, आप उस चीज को हासिल करना चाहते हैं।
लेकिन डिसिपेशन का मतलब होता है आप जब किसी चीज को नहीं चाहते, छोड़ना यार चली जाए, कोई दिक्कत नहीं है, <laughs> ठीक है। सो डिसिपेशन होता है कोई भी चीज वो जो आहिस्ता आहिस्ता बस खत्म होती जा रही है। जैसे बच्चों में संस्कार आहिस्ता आहिस्ता क्या हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं। पबजी का नशा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। पबजी का नशा बढ़ रहा है, संस्कारों की कमी आती जा रही है। बेटा ये क्या होता है, डिसिपेशन। डिसिपेशन कोई भी चीज जो डिसअपियर हो रही है आहिस्ता आहिस्ता, जो चीज आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती जा रही है, खत्म होती है, वो शर्म, वो लाज आजकल के बच्चों में कहाँ। ये माँ बाप का कॉमन डायलॉग होता है, बच्चे तो हमारे टाइम पे होते थे, ठीक है, बहुत बढ़िया संस्कारी। आजकल की मूवी भी एकदम बकवास है, मूवी तो हमारे टाइम पे आती थी, एकदम संस्कारी, सारे परिवार के साथ बैठ के देख सकते थे। और कई बार हमें पुरानी मूवीज की ऐसी क्लिप देख, देख मतलब हम लोगों को फेसबुक वगैरह पे दिख जाती कि हम अकेले भी बैठ के देखते उसे शर्माएँ, और पापा उनकी दुहाई दे रहे होते, हमारे टाइम पे तो मूवी पता नहीं भैया ऐसी साफ सुथरी बनती थी, अरे पापा कुछ नहीं बनती थी, ठीक है, आप ही सीधे थे, आपने नहीं देखी, ठीक है। बहुत ही मूवी में उनमें भी चमत्कार किए हुए हैं भैया, ठीक है, हमारा कभी कभी तो आजकल के संस्कार पापा कह रहे खत्म होते जा रहे बेटा, खत्म होते जा रहे। तो बेटा उसको बोलते हैं टू डिसअपियर ग्रेजुअली, कोई भी चीज जो आहिस्ता आहिस्ता क्या होती जा रही है, खत्म होती जा रही है। दूसरा बेटा डिसिपेशन का मतलब होता है to cause something to disappear gradually, किसी चीज का कारण बन जाना, ठीक है, किसकी, किसी चीज का कारण बन जाना कि जिसकी वजह से वो आहिस्ता आहिस्ता चीज खत्म हो रही है, बर्बाद हो रही है, नष्ट हो रही है, ठीक है, उसके लिए भी डिसिपेशन यूज होता है। दूसरा बेटा इसका मतलब होता है वेस्टफुल स्पेंडिंग। अगर चीजों को आप वेस्टफुल गायब कर रहे हो पैसा, <laughs> वो भी होता है बेटा डिसिपेशन। जब आप किसी चीज को फैला रहे हो, ठीक है, मतलब ये कहो पैसा फैला रहे हो तो पैसा बर्बाद कर रहे हो, ठीक है, हाँ, उसके लिए भी डिसिपेशन यूज किया जाता है। तो बेटा इसके एक नहीं, इसके दो मीनिंग है, इसलिए जयदीप सर ने इसको एक और दो नाम दिए हैं। सबसे पहला हुआ, सबसे पहला हुआ वेस्टफुल या ग्रेजुअली जो है आहिस्ता आहिस्ता चीजें जो खत्म हो रही हैं, या अगर आप पैसा खत्म कर रहे हो आहिस्ता आहिस्ता तो वेस्टफुल स्पेंडिंग को भी, ठीक है, वेस्टफुल स्पेंडिंग को भी हम बोलते हैं बेटा डिसिपेशन। आगे देखते हैं मेरे बच्चे, example, he sees a growing dissipation of our cultural values. Cultural values हमारी आहिस्ता आहिस्ता क्या हो रही हैं, गायब, ये उसका एग्जाम्पल था, ठीक है। बातचीत यहां है और ध्यान से देखिएगा मेरे दोस्त इसके सिनोनिम्स, क्योंकि जो इसके सिनोनिम्स हैं वो इन दोनों मीनिंग से आपको रिलेट करते हुए नजर आएंगे। पहला जो इसका सिनोनिम है बेटा वो है डीजनरेसी। डीजनरेसी का मतलब क्या हुआ बेटा, देखो एक बात बताओ, अगर आपके अंदर जेनरेसी है तो आप जेंटलमैन हैं। आज की जनरेशन में जेनरेसी होनी चाहिए, लेकिन वो जेनरेसी आज की जनरेशन में नहीं है। उस जेनरेसी को हम कर रहे हैं डी जनरेट, डीजेनरेसी, तो मतलब उस जेनरेसी को डीजेनरेसी कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है मेरे बच्चे, ठीक है, degeneracy behaviour that shows very low moral standards, आपकी नैतिक वैल्यूज ही नहीं है, ठीक है, आपके कोई मॉरल स्टैंडर्ड्स ही नहीं है, उसको बोलते हैं मेरे बच्चे डीजेनरेसी, डीजनरेट करना, डीजेनरेसी, तो जनरेशन में डीजेनरेसी होती जा रही है, ठीक है। आगे बढ़िए बेटा, इसी से वर्ड बना है डीजेनरेटनेस, डीजेनरेटनेस। सो बेटा डीजेनरेटनेस भी इसी का मीनिंग बना के चलता है। तो डीजेनरेसी, डीजेनरेटनेस, ठीक है, इसी से वर्ड बना हुआ है। और अगला एक वर्ड भी है बेटा डिग्रेडेशन। कैसे देखोगे सर, इसको कैसे याद कराओगे? देखो बेटा, अगर ग्रेडेशन है, ग्रेड हो रहे हो आप, अपग्रेड हो रहे हो आप, अगर मैं बोल दूं बेटा अपग्रेड, डिग्रेड, अपग्रेड, डिग्रेड, तो डी का मतलब क्या हुआ? गिरावट आ रही है। आज के टाइम में पड़ोस में क्या हो रहा है किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, जब तक सर ना फूट जाए कोई लड़ाई छुड़ाने नहीं जाता। पड़ोस में लड़ाई हो रही है, ये कर देंगे वो कर देंगे, हाथ तो लगा के दिखा तू, अबे तू आ तो सही साले देख लूंगा तेरे को, कोई नहीं बोल रहा। पड़ोसी चुपचाप से क्या कर रहे हैं, पर्दे की आड़ में यूं आराम से देख रहे हैं, आराम से देख रहे हैं। फिर डंडे वंडे आगे लट उठ गए, उन्हें कोई मतलब नहीं है। किसी ने सर फोड़ दिया, अब जाएंगे, अब जाएंगे, ठीक है, अब झांक के जाएंगे, अरे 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 क्या कर रहे हो, अरे हद ही कर दिया, अरे सर फोड़ दिया, अरे सर, अबे भाई पहले आ जाता वो सर फूटने से बढ़ जाता। ये डी, डी क्या है, डिग्रेडेशन है ऑफ आवर सोसाइटी, ये हमारी सोसाइटी की डिग्रेडेशन है। So degradation of our society का मतलब हुआ बाबू, जब आप इस तरीके से उनके संस्कारों में, उनके विचारों में गिरावट देखते हैं, उसके लिए बोलते हैं हम डिग्रेडेशन, ठीक है। अगला वर्ड, ठीक है, डिबेसमेंट। सर डिबेसमेंट को कैसे याद रखा होगा? देखो बेटा, अगर आपका आधार है तो आप बेसमेंट है, बेस है आपका, एक आधार है। अगर पाजी उसका आधार ही खत्म कर दिया तो बाबू डिबेसमेंट कर दिया, भैया मेरे ये डिबेसमेंट हो गया, बिल्कुल से बेसमेंट है, एक आधार है, डिबेसमेंट ऑफ आवर सोसाइटी या डिग्रेडेशन ऑफ आवर सोसाइटी, उसके लिए वर्ड यूज होता है। अगला देखो बेटा, डिस्पेरल, देखो डिस इसमें भी कर दिया, पेरजल, डिस्पर्जल। सो सर डिस्पर्जल को कैसे याद रखेंगे, आओ जी याद कराते हैं। पहले देखो बेटा, डीजनरेसी का एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, बड़े आराम से पढ़ लेना, ठीक है, आपको आराम से समझ आ जाएगा। मैं अगला वर्ड जो करा रहा था वो आपको करा रहा था बेटा, डिस्पर्जल का क्या मतलब है। देखो द एक्शन ऑफ स्प्रेडिंग, ठीक है, स्प्रेड करना मतलब फैलाना चीजों को, अक्रॉस और moving away over a large area, मतलब फैल जाओ, और मेकिंग पीपल और थिंग्स डू दिस, या चीजों को फैलाना डिस्पर्जल होता है। जैसे डिस्पर्स आपने भी वर्ड सुनाया था, मैंने कराया होगा, जैसे कि भाई डिस्पर्जल ऑफ इसका क्या मीनिंग है? इसमें ब्रैकेट है, dispersal of. We have seen the violent dispersal of crowds of protesters. Crowd of जो प्रोटेस्टर्स था वो क्या हो गए? डिस्पर्स हो गए, मतलब फैल गए। तो मैंने बोला था ना यही फैलाना, इसी के लिए भी वर्ड यूज होता है। सो डिस्पर्सल को भी इसका वर्ड दे दिया। पर्जल है तो इकट्ठा है, डिस्पर्सल जैसे डिफ्यूज होता है ना बेटा, डिफ्यूज कर दो चीजों को, जो इकट्ठा है उसको क्या कर दो, डिफ्यूज कर दो। तो ये चीज आपके पास यहां पर आती है जी, ये चीज यहां पर आती है। डन है। एक बच्चा कह रहा है सर आज तो कम बच्चे लाइव आए, अब वो आईपीएल देखने ना भैया, ठीक है। आईपीएल अगर नहीं देखेंगे मेरे बच्चे, वो उनका गुजारा कैसे होगा, वो कैब की औकात कैसा ला, कोई बात नहीं, पास तो वो अगले साल भी होंगे, सीजीएल, सीपीओ, सीडीएस, एनडीए, जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वो तो अगले साल भी निकल जाएगा। आईपीएल बार बार नहीं आता, उनके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है भैया। ठीक है, आगे देखिए, तो we have seen the violent dispersal of crowds, ठीक है, ऑफ प्रोटेस्टर्स। तो प्रोटेस्टर्स का जो क्राउड है हमने उसको क्या देखा, उसका डिस्पर्सल देखा, तो डिस्पर्सल हो गया फैलाव को लिए वर्ड यूज कर लिया। तो हमने देखा मेरे बच्चे ये। इसी तरीके से स्कैटर करना भी क्या होता है बेटा, बांटना, स्कैटरिंग भी इस वर्ड से इस चीज को रिलेट कराता है। एक बार रिवीजन करते हैं। मैंने क्या बोला बेटा, डिसिपेशन। डिसिपेशन का मतलब क्या हुआ, आहिस्ता आहिस्ता किसी चीज का नष्ट होना, खत्म होना, हिंदी लिखोगे तो, और किसी चीज को खत्म करने का कारण बनना, और वेस्टफुल स्पेंडिंग। बेटा इसके तीन मीनिंग है, किसी चीज को फैलाना, किसी चीज का खत्म करने का कारण बन जाना, ठीक है, या वेस्टफुल स्पेंडिंग, डिसिपेशन के ये मतलब हुआ। उसके लिए मैंने बोला इसका एक डीजेनरेसी, डीजेनरेट करना, डीजेनरेटनेस करना, डिग्रेडेशन करना, डीबेसमेंट करना, और मेरे बच्चे डिस्पर्सल और स्कैटरिंग। आसान वर्ड हो गया। चलो देखते हैं जी इसके एंटोनिम्स। एंटोनिम्स में हमारे पास आ गया बाबू नाइन नंबर वर्ड, बिल्कुल ठीक है। असेंबलिंग, देखो यहां असेंबली, असेंबल कर रहे हो, चीजों को क्या कर रहे हो, जोड़ रहे हो, अवेंजर्स इकट्ठे हो जाओ। क्योंकि जब <laughs> जब आप ये भी कमाल की चीज होती है, जब आप हॉलीवुड मूवी को बॉलीवुड में मतलब हिंदी में कन्वर्जन देखते हैं तो बड़ी मजेदार होती है। उसमें कहता हूँ अवेंजर्स असेंबल, वर्ड थोड़ा सा लगता है, और यहाँ हिंदी में जैसे बोलते हो आप अवेंजर्स इकट्ठे हो जाओ, कहते हैं यार इतनी बढ़िया डबिंग नहीं हो पाई, क्योंकि हो ही नहीं पाएगी, वो खुद की भाषा में खुद का ही तो है ना उच्चारण, वो चीज नहीं हो पाती। तो ये चीज यहां पर है बेटा, असेंबली का मतलब क्या है, इकट्ठे। यहां पर क्या कर रहे थे, डिस्पर्सल, डिस्पर्सल मतलब फैला रहे थे, यहां पर क्या कर दिया आपने, इकट्ठे। अच्छा, इसलिए गैदरिंग भी इसका क्या हो गया, एंटोनिम। बेटा उसका एक और मतलब था, अगर हमारे चरित्र में, हमारे कल्चर में गिरावट आ रही है तो बेटा उसका उल्टा है मोरालिटी, इसका मतलब हमारे में नैतिकता बढ़ रही है। वर्चू का मतलब क्या होता है, गुण। क्या मतलब होता है बेटा इसका, गुण।
वर्चुअस होना, गुणी होना, उसके लिए वर्ड है। गुडनेस अच्छा होना, इसलिए इसका एंटोनिम है। डिग्रेडेशन तो बुरा होना भी उसका अर्थ था, उसका उल्टा है ये मेरे बच्चे, तो ये इसके एंटोनिम्स है। दूसरा एक और एंटोनिम्स का बना कलेक्शन, यानी कि चीजों को क्या करते हो, कलेक्ट। इजी थे एंटोनिम्स, बेहद ही इसके आसान थे, तो हमारा ठीक है कोई भी इसमें समय व्यर्थ नहीं हुआ। अब बढ़ते हैं बेटा अगले पड़ाव पे। अगला पड़ाव है बाबू 50 नंबर वर्ड एरिड। सर एरिड का मतलब क्या है? देखो बहुत प्यार से मैं इसको सिखा जाऊंगा। इसके दो मतलब है बेटा। एरिड मतलब उस चीज में, उस चीज में ऐसा लग रहा है एयर रही नहीं, मतलब एकदम सूखा पड़ गया सर, वेरी ड्राई, बहुत ही सूखा होना, very dry without enough rain, बारिश ही नहीं हो पाई, ठीक है, इसका मतलब रेगिस्तान है, आप क्या देखते हो, एरिड प्लेस है बेटा। रेगिस्तान अपने आप में कैसा प्लेस है, एरिड प्लेस है। क्या वहां पर इनफ बारिश होती है? सर नहीं होती, तो वो एरिड प्लेस हुआ बेटा, ठीक है, एरिड प्लेस हुआ। उसके लिए आपने क्या बोला, नॉट इंटरेस्टिंग। वो चीज, कोई भी चीज अगर इंटरेस्टिंग नहीं है तो आप बोलोगे एरिड है। रूखा सूखा खाकर भी गुजारा कर लूंगी जी आपके साथ, प्यार किया है आपसे, जैसा रखोगे वैसा रह लूंगी, एरिड प्लेस में रखोगे एरिड प्लेस में रह लूंगी, मेरा क्या है, प्यार करती हूँ आपसे। फिर जैसे घर में कोई अच्छा रिश्ता आया, <laughs> भाभी जी निकल ले, हमारा लौंडा बेचारा तैयारी करता रह गया, वो कैब की क्लास देखता रह गया, ठीक है। तो एरिड का मतलब यही है, कोई भी चीज जो बेटा रूखा सूखा से जो मतलब होता है, ठीक है, उसका मतलब ये है। दूसरा एरिड का मैंने बोला कोई भी ऐसी चीज जो नॉट इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग नहीं है, उसके लिए भी आप एरिड का इस्तेमाल कर लेते हो, ठीक है। Very dry without enough rain, या दूसरा मैंने क्या बोला नॉट इंटरेस्टिंग, दो मीनिंग है बेटा, इसलिए इसके भी मैंने दो मतलब दे दिए, 15 और 16, दो मीनिंग है इसके। एरिड एक तो सूखा, और एक दूसरा मैंने क्या बोला मेरे बच्चे, एरिड बिना, ठीक है, आ, मतलब इंटरेस्ट के, कोई भी चीज जो बोरिंग है, बकवास है, डल है बिल्कुल एकदम, तो आपने उसको बोल दिया। कोई भी बंदा अगर अच्छा, कोई इंसान डल है, कोई इंसान डल है तो आलसी है, निकम्मा, उसके लिए आपने बोल दिया, ऐसे नहीं चलते कोई, इसको भी एरिड से रिलेट कर लोगे, पैरों को घिसरा घिसरा के चलते हैं, फिर पापा देते पीछे से कनपट्टी पे, अबे चप्पल उठा के चल रहे, मेहनत की कमाई की है ये, सुअर जैसे चल रहा है तू, ठीक है, फिर बच्चा चप्पल उठा उठा के आराम से चलता। तो वो चीज एरिड मतलब कोई भी चीज जो आप बोरिंग लग रही है आपको, डल लग रही है, बकवास लग रही है, रूखा सूखा, इसके इस टाइप के मीनिंग है बेटा एरिड के। इसलिए हमने देखा, देखो दो एग्जाम्पल मैंने डाले। I found him writing extremely arid, मतलब कुछ लिख रहा था और बकवास लिख रहा था, तो मेरा छोटा टोनी कक्कड़ है। अगला बेटा the desert is so arid, बेटा डेजर्ट तो ऑब्वियसली बात है रूखा सूखा, तो इसके दो मीनिंग हुआ। आगे देखो बच्चों, इसी का हमने जो सिनोनिम देखा वो ड्राई, इसी का सिनोनिम देखा डल। बेटा कोई इंसान डल है तो आलसी है, बोरिंग है, हाँ, और जेन्यून क्या है, जुनून नहीं है, जेन्यून। अच्छा, जिसके अंदर जुनून होगा उसका उल्टा है बेटा जेन्यून। <laughs> जुनून है और जेन्यून। जेन्यून का मतलब क्या होता है? जेन्यून होता है कोई भी चीज जो बहुत बोरिंग है, सिंपल सी है, चाइल्डिश सी है, बचकाना सी है, इंटरेस्टिंग नहीं है, रोमांचक नहीं है, कोई जुनून ही नहीं है, उत्साह नहीं है, उमंग नहीं है, सो जेन्यून है। सो ही मेड जेन्यून, ठीक है, generalizations about how all students were lazy, never did any work. मतलब जेन्यून जनरलाइजेशन का मतलब है ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, करना कुछ नहीं है, करना कुछ नहीं है, करना कुछ नहीं है, वो चीज होती है जेन्यून। कोई भी चीज जनरलाइजेशन, आप जेन्यून जनरलाइजेशन का मतलब है बात बता रहे हो, कुछ कर नहीं रहे हो। जैसे लो, क्या आपके घर भी बारिश नहीं आती? नहीं आती जी। क्या आपके घर भी लाइट की समस्या है? बिल्कुल है जी। क्या आपके गांव में पानी तक नहीं पहुंचता? नहीं, नहीं, हम लाएंगे। कहते हैं लाओगे भैया? हाँ, वोट दे दो, हम लाएंगे बाबू। तो वो चीज जब कोई नेता ऐसा कर रहा हो, जब कोई ऐसा हो, तो वो जेन्युइन जनरलाइजेशन है, मतलब रियलाइजेशन तो है उसको, लेकिन जेन्युइन आप कर रहे हो अबाउट <laughs> ठीक है कुछ भी, तो वो चीज आ जाती है बेटा। बहुत ही सिंपल चाइल्डिश जो आपको लगे यार उतनी बढ़िया चीजें नहीं जा रही। आइए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, लेडन। अगला वर्ड हमारे पास क्या है? लेडन, मतलब विदाउट एनर्जी और फीलिंग और डार्क ग्रे। मतलब इसके दो मीनिंग है बेटा, लेडन के दो मीनिंग है और दोनों मीनिंग में पेपर में पूछा जा सकता है। जब कोई भी चीज बिना एनर्जी के है, बिना भावनाओं के है, बिना फीलिंग के है, ठीक है, कोई एनर्जी नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, बोरिंग सी आपको लग रही है बेटा, वो लेडन है। लेडन का एक और मतलब होता है कलर। कैसा कलर बेटा? डार्क ग्रे कलर को बोलते हैं, डार्क ग्रे कलर को बोलते हैं लेडन, डार्क ग्रे कलर को बोलते हैं लेडन। सो लेडन के लिए a leaden expression, boring expression, a leaden performance. क्या हुआ? कहता है लेडन परफॉर्मेंस, नींद आ रही। लेडन का मतलब ये होता है बेटा, याद रखिएगा, ठीक है भैया, याद रखिएगा, उसके लिए आप ये वर्ड यूज करते हो। आसान हो गया। आज मेरे बच्चे, पॉन्ड्रस। पॉन्ड्रस का मीनिंग क्या होता है? एक बात बताओ, आप मोटे होते जा रहे हो, आपका पेट निकलता जा रहा है, क्या आपका भी पेट निकलता जा रहा है? हाँ। तो भाई साहब क्या आप मोटे होते जा रहे हो? आपका तो हाँ हाँ, तो क्या करूं? खाना छोड़ दे बे, डाइटिंग कर, पतला हो जाएगा। कहता बत रे, ये तो सबको पता है, ये नहीं करना, कुछ और बता। <laughs> कहता मैं सोऊं और सुबह उठूं तो वे वजन घटा मिले, ऐसा कुछ है? कहता हाँ हाँ, टांग कटवा ले। सो बेटा पॉन्ड्रस का मतलब क्या होता है? पॉन्ड्रस का मतलब होता है जो ऐसे चलता है तो लेजी लेजी टाइप में, ठीक है ना, वो होता है बेटा ponderous. So slow and awkward because of being very heavy और लार्ज, उसको बोलते हैं पॉन्ड्रस हो गया। पॉन्ड मतलब भाई साहब वजन हो गया, पांडा हो गया हमारा लौंडा, ठीक है। तो he had a slow and ponderous manner, तो इस तरीके से चलना, ठीक है, आराम से, this is called ponderous. Ponderous को आप ये बोल के चलते हो बेटा, आप ले लो सर, आसान है। नेक्स्ट देखो बेटा, टेडियस। सर टेडियस का क्या मीनिंग है? आओ बाबू इसका भी मीनिंग जानते हैं। टेडियस का मतलब भी होता है बेटा बोरिंग।
जैसे the problem is I the problem is I found most forms of exercise so tedious. यार समस्या ये सारी एक्सरसाइज मेरे को क्या लगती है, बोरिंग लगती है। जैसे कई लोगों को होता है ना, जिनको योगा का शौक नहीं होता, उनके आप योगा पे ले जाओ सुबह सुबह उठा के और चटाई और बिछा दो, फिर कहेंगे, कहता है आसन करो, कहता है निंद्रासन कर दो, निंद्रासन मुझे बहुत बढ़िया आता है, कहता है एकदम, कहता नहीं नहीं बैठो, सांस अंदर लो, और एकदम बेफिक्र हो जाओ, दुनिया को भूल जाओ। कहता मैं वैसे ही भूला हुआ था, सोने दे, दुनिया भूल के ही सोता हूँ। आपको चैन की नींद आ जाए, कहता हमेशा नींद ही तो आती है, नींद उड़ाने आया हूँ, कोई एक्सरसाइज बताओ मुझे, कोई आसन है कि नहीं। सो बेटा ये होता है टेडियस। क्यों? क्योंकि कहता है उसको सारी एक्सरसाइज क्या लगती है, टेडियस लगती है, बोरिंग लगती है, उसकी एनर्जी नहीं है। कईयों को एक्सरसाइज करना पसंद ही नहीं होता भैया, ठीक है, कईयों को एक्सरसाइज करना पसंद ही नहीं होता, और उनके साथ आप बैठ जाओ, वो आपको एक्सरसाइज ना करने के फायदे बता देंगे लौंडे। तुम तो उन्हें बोलोगे कि एक्सरसाइज करने के फायदे क्या, ना एक्सरसाइज करने के फायदे तुम्हें वो गिनवा देंगे। मनपसंद खाता है तू कभी? हाँ तो साले दुनिया में कैसी तैसी कराने आया था। अरे वो इंसान ही क्या जो साला मनपसंद खाना तक नहीं खा सकता हो, क्या करेगा ये पैसे कमा के, क्या करेगा, उखाड़ क्या लेगा, फिट दिखेगा। अरे क्या हो गया, दो चार किलो इधर उधर हो गया तो फर्क क्या पड़ता है उससे, क्या फर्क पड़ता है। लिखता तो मैं भी एकदम क्यूट हूँ, कहानी खत्म। तुम भी बोलोगे हाँ यार बात में तो दम है, बात में तो दम है, सिंपल है। तो वो चीज जहाँ ये आती है ना बेटा, लेकिन पता तो तुम्हें भी, तो वो बंदे ऐसे होते हैं टेडियस, वो हर एक्सरसाइज को बोरिंग मानते हैं। अगला बात है बेटा बैरन। अगला वर्ड क्या है, बैरन। बैरन का मतलब भी होता है नॉट क्रिएटिंग और प्रोड्यूसिंग एनीथिंग न्यू, मतलब भाई साहब नया कुछ करना ही नहीं है, ना एनर्जेटिक कुछ करना, ना न्यू कुछ करना, ठीक है, वो चीज यहाँ पर है। तो she became very depressed during the barren year. Barren year का मतलब क्या होता है, when she was unable to paint, मतलब कुछ कर ही नहीं पाई, कुछ नया ही नहीं हुआ। बैरन ईयर का मतलब वही रूखा सूखा साल चला गया भैया, कुछ नया ही नहीं हुआ यार, सो बैरन बोलते हैं बेटा उसको। तो हमारे पास वर्ड क्या आ गया अगला, बैरन। बट बैरन से पहले सर अनइंटरेस्टिंग भी है। अरे अनइंटरेस्टिंग को थोड़ा ना एक्सप्लेन करने की जरूरत है। तो ये हो गया चौबीस और ये हो गया बच्चा बैरन पच्चीस। तो आसान वर्ड हो गए भैया। कौन कौन से वर्ड पढ़े? एरिड, एरिड के बाद क्या पढ़ा बेटा? ड्राई, मेरे साथ साथ पढ़ना। डल क्या पढ़ा? चैनून क्या पढ़ा? लेडन क्या पढ़ा? पॉन्ड्रस क्या पढ़ा? टेडियस क्या पढ़ा? अनइंटरेस्टिंग और बैरन। ठीक है भैया मेरे, आसान हो गया। चलो अब इसके देखते हैं बेटा एंटोनिम्स। चलो एनर्जेटिक हो जाते हैं और पढ़ते हैं छब्बीसवां वर्ड। तो वहाँ बोरिंग थे, इंटरेस्टिंग नहीं था। अब यहाँ पर जरा ध्यान से देखना, ओए, ओए, भाई साहब, ओए, मैच देखने नहीं जाएगा। जो जो बीच में स्कोर देख रहा है माता रानी पाप लगाएगी, बता रहा हूँ मैं भैया। कोई भी बीच में स्कोर नहीं देखेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, कसम से उनके कितने रन।
ठीक है, मस्तानी लाइफ है बेटा, इधर ध्यान देने का। इधर देखो पगले, ये भविष्य लिख रहे हो तुम अपना। एक बार नौकरी लग गई छोटे, अरे मैच यहाँ नहीं ग्राउंड पे देखने जा, और पाँच सौ सात सौ की टिकट नहीं लेके नहीं, बढ़िया सी टिकट लेके, ठीक है। एब्जॉर्बिंग, एब्जॉर्बिंग का मतलब क्या होता है भैया? देखो ध्यान से सुनिएगा। अभी अभी हमने क्या बोला था मेरे बच्चे, वो चीज बोरिंग थी, चीजें मान नहीं रहे हो, हटा। एब्जॉर्बिंग मतलब चीजों को एक्सेप्ट कर रहे हो, हाँ भाई ऐसा भी कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं, इसलिए एब्जॉर्बिंग को इसका एंटोनिम मान लिया गया। इंटरेस्टिंग है चीजें बेटा, उसका एंटोनिम मान लिया गया। सर रिवर्टिंग का मतलब क्या है, या राइवर्टिंग बोल दो या क्या बोल दो, रिवर्टिंग। रिवर्टिंग का मतलब होता है मेरे बच्चे, रिवर्टिंग का मतलब होता है extremely interesting. So it was a reverting story, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी। It was a reverting story, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, उसको बोलते हैं बेटा रिवर्टिंग स्टोरी। ठीक है, अगला देखो मेरे बच्चे, सर आसान है, आसान है फिर तो, वेरी गुड बेटा। रूखा सूखा का उल्टा मॉइस्ट नहीं हो जाएगा सर? मॉइस्ट कैसे याद रखोगे पगले? मॉइस्चर, मॉइस्चर मॉइस्ट से ही तो बना है। कई बच्चों को मॉइस्चर का तो पता करता, ओ धत तेरी की यार, ये वो मॉइस्चर वाला मॉइस्चर है, ये वही है बेटा। होते नहीं ब्याह शादी में देख के, अरे राजन का बेटा है तू, अरे मैंने अभी पहचाना, शक्ल तो मिलती नहीं पापा से। तो मॉइस्ट का मतलब है मेरे बच्चे मॉइस्चर, तो ये मॉइस्चर वाला ही मॉइस्ट है, समझ रहे हो, ये मॉइस्चर वाला ही मॉइस्ट है छोटू, तो वो ध्यान रखेगा तो बड़ा आसान काम हो गया। ठीक है जी, एक दो को बीच में वाला जोक ही नहीं समझा, उनके सर के ऊपर से गए, जिनको समझ आ गई वो सारे उस्ताद यहाँ हंसने वाला इमोजी बना रहे, बाकियों को रात को समझ आएगा बेटा सोते सोते क्या बीच में पॉइंट मार गए गुरुजी। आगे देखो, अगला पॉइंट है हमारे पास बाबू इंगेजिंग। इंगेजिंग का मतलब होता है जब आप चीजों में इंगेज होते हो तो आप चीजों को इंटरेस्टिंग बनाते हो बेटा, काम करते हो, इंगेजमेंट दिखाते हो। जैसे कुछ बच्चे होते हैं ना, तुरंत अभी, अ, अगर चल रही है क्लास तो उस पर रिएक्ट करेंगे, उनका मैंने कुछ पूछा तो उनका आंसर आएगा, क्यों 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 क्यों, क्योंकि बेटा वो इंगेजिंग है, चीजों को बोरिंग नहीं है, ठीक है, इंगेजिंग, तो वो ये चीज यहां पर आई। आगे देखो बेटा, इंट्रीग्यूइंग। इंट्रीग्यूइंग का मतलब क्या हुआ, उस चीज में आप इंटरेस्ट लेंगे बेटा। इंट्रीगिंग मतलब very interesting because of being unusual और मिस्टीरियस। मिस्टीरियस है कोई भी कहानी तो बड़ी interesting. So intriguing possibility, intriguing question, बड़ी she has a really intriguing personality, interesting personality है। सो बेटा इंट्रीगिंग स्टोरी बोल देते हैं कई बार, कईयों को बड़ी रहस्यमयी स्टोरीज बड़ी इंटरेस्टिंग लगती है, कई लोंडों को बड़ा मजा आता है ऐसी मूवीज देखने जिसमें जिसका कत्ल हो जाए और सीरियल कोई किलर है वो खून पे खून किए जा रहा है और पुलिस उसे पकड़ नहीं पा रही है और ये निकम्मा उस मूवी को देखकर खुश हो रहा है, कहता है हाँ, अब भी नहीं पकड़ा, इसको दया भावना ही नहीं है। कई तो रो रहे होते हैं, यार एक और कत्ल हो गया, भगवान इस बच्ची को भी मार देगा क्या, ये वो यूं कर रहे होते हैं आंखें के, और ये कहता है बच्ची भी गई अब भी पुलिस पकड़ नहीं पाई। ऐसे दरिंदे भी आपको दिखाई देंगे बेटा। उनको ऐसी मूवीज क्या लगती है, इंट्रीगिंग मूवी लगती है। कहता सर मुझे बड़ा इंट्रीगिंग मूवी लग रही है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग मूवी लग रही है। एक और, और वो बाद में पछता रहे होते हैं, साला पकड़ा गया, अगर ये, ये काम नहीं करता ना पकड़ा नहीं जाता।
उसने वहाँ चाकू छोड़ा ही क्यों? मतलब वहाँ दूसरे खुशी मना रहे थे, भगवान शुक्र है ये क्रिमिनल पकड़ा गया, और ये कह रहे हैं साला अगर ये गलती नहीं करता, नहीं पकड़ा नहीं जाता। ठीक है, ये कहानी उल्टी दो अलग अलग पर्सनैलिटी हैं। जब भी देखना जो सीरियल किलर वाली मूवी देखेंगे आपको दो पर्सनैलिटी नजर आएँगी, एक जो उसको पकड़वाने के हित में है और एक वो जो उसको बचाने के हित में। कहता है एक दो कत्ल और हो जाता तो वजह पैसा वसूल हो जाता, दरिंदे हैं ये। तो अगला वर्ड हमारे पास तो इंट्रीगिंग का मतलब जो होता है वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीजों को हम ये बोलते हैं, वो ये चीज यहाँ पर बोलते हैं बेटा, ठीक है, वो चीज रखिएगा, डन है। आइए वो चीज देखते हैं बेटा, एब्जॉर्बिंग, इंटरेस्टिंग, रिवर्टिंग, मॉइस्चर से मॉइस्चर बनाया बेटा, एंगेजिंग और इंटरेस्टिंग, ये इसके एंटोनिम्स थे। अगले पड़ाव पे चलते हैं बाबू 32 वाले वर्ड पे। भैया मेरे 32 वर्ड है बेटा क्वेल। क्वेल का मतलब है क्वेल कर दो, शांत कर दो। ये वर्ड पहले हुआ, इसको थोड़ा सा फास्ट कराऊँगा बेटा। क्वेल का मतलब क्या होता है मेरे बच्चे? शांत करना, ठीक है। क्या किसी झगड़े को, किसी चीज को शांत करना, या फिर मेरे बच्चे किसी चीज को होने से जबरदस्ती रोकना, किसी चीज को फोर्सफुली रोकना, to stop something specially by using force. किसी चीज को फोर्सफुली आप रोक रहे हो टू काम, या किसी को शांत कर रहे हो। जैसे पुलिस आई और पुलिस ने क्राउड को शांत कर दिया था, police were called in to quell them, उनको शांत करने के लिए पुलिस को बुलाया गया, ठीक है। <coughs> हाँ, अगला बेटा, he has been unable to quell his wife's suspicions. तो उनको शांत करना, या वाइफ का गुस्सा है उनको क्या करना, शांत करना, उसके लिए भी आप इस वर्ड को यूज कर सकते हो भैया मेरे। क्वेल का ये मतलब होता है, क्वेल मतलब कूल, कूल हो जाओ, क्वेल कर दो, दबा दो, क्वेल कर दो, दबा, या तो फोर्सफुली किसी को शांत करना या नॉर्मल। तो बेटा उसके लिए क्वेल वर्ड का यूज करते हैं, ठीक है। या तो किसी को फोर्सफुली शांत कर रहे हो या आप नॉर्मल कूल कर रहे हो, ठीक है बेटा, ऐसा। तो वो भी वाला, अब फोर्सफुली शांत करना या नॉर्मल, क्या हो गया भैया, इसमें भी ऐड दिखाने लग गया क्या, क्लास ही लग रही, बीच में भी ऐड आते हैं भैया। चलो, क्वेल करना या शांत करना, आप उसके लिए वर्ड यूज करते हो। चाहे आप अगर इस वर्ड को यूज करते हो ना तो दोनों तरीके से इसको यूज कर सकते हो बेटा। या तो इसका मतलब किसी को आप डांट फटकार कर शांत कर रहे हो या नॉर्मल, जैसे मम्मी नहीं करती कई बार, जब कोई भी छोटा बच्चा रिश्तेदारों के सामने या किसी शादी वगैरह में, ठीक है, रोने लग जाए, किसी फंक्शन में रोने लग जाए, तो मम्मी उसे डांट तो नहीं सकती है, <laughs> अरे प्यारा बच्चा कभी नहीं रोता, आज ही ऐसा कर, आज मेरे बेटा आइए, आज आज आज, और उसको गोदी में लेकर मम्मी ऐसा प्रेस करती है, चुप हो जा मेरा बेटा, अरे मेरे प्यार। और ये हाथ ना मम्मी का नोट करना बहुत टाइट है, ये बहुत टाइट होता जा रहा है, बच्चा बच्चा टाइट होता जा रहा है, अरे मेरा बच्चा रोता नहीं, आज ही बहुत प्यारा। मम्मी के चेहरे पे मुस्कान है, लेकिन ये जो बाजू है वो भैया आहिस्ता आहिस्ता जकड़ रही है। बच्चा अंदर ही अंदर होता है ना, जैसे सांप होता है ना अजगर, वो लपेटा ले लेता है, आहिस्ता इसके इसकी दम जो उखड़ता जा रहा है, और वो आहिस्ता आहिस्ता क्या होता जा रहा है, चुप, अरे मेरा बच्चा ऐसा है ही नहीं, ये तो शांत देखना अभी दो मिनट में चुप हो, अरे चुप हो गया बच्चा, उसको सांस लेने में दिक्कत आने लग गई, तुरंत से प्रेस, बच्चा चुप है, मम्मी मम्मी हाँ ठीक है, हो गया ना, देखा।
बहुत प्यारा बच्चा है। वैसे बस मैं इसको हक कर लूं ना, बस प्यारा बच्चा है। आजा बेटा, क्या खाएगा, आजा मैं खिलाती हूँ तुझे, आजा खिला के लाती हूँ। और बच्चा पता है कहता है ना मम्मी मैं ठीक हूँ, नहीं नहीं आजा ना खिला के लाती, क्योंकि उसको पता है मम्मी से कोने में लेके जाएगी और ट्रीटमेंट दे के लाएगी, खाना नहीं खिलाया जाएगा। कहते आना तेरे को मनपसंद चीज दिलाते हूँ। बच्चे को पता आने वाला खतरा जो तूफान है, इधर से बच के जो साइड में कोने में आएगा, फिर वहां चल रहा है फंक्शन, वहां चल रहा है, टेंट के पीछे मम्मी लेके जाएंगी, हाँ आप बताओ, अब बताओ, हाँ क्या चाहिए तेरे को, और दे भाई साहब कट्टा, दो मिनट शांत नहीं रह सकता, इज्जत नीलाम करके, और फिर बच्चों चल वापस। और सबसे बुरा है जब पीटा जाता है और पीटते पीटते ये कहा जाता है कि रोना नहीं है, भाई साहब ये तगड़ा है और तुम्हें रोने वाला सांस आ रहा है और तुम उसको कंट्रोल कर रहे हो, और फिर तुम्हें अगर रोने वाला मुंह बनाया ना उनके सामने, दो लपाटे घर जाके और, और तुम फिर हंसते हुए ऐसे जाते हो जैसे पता नहीं मम्मी तो गुलाब जामुन खिला के तुम्हें वापसी है। देखा चुप हो गया ना, यही है बस माँ बेटे का प्यार है हमारा। तुम शांत हो बेटा, ये होगा सबके साथ ये ट्रीटमेंट हुआ हुआ, ज्यादा ऐसा नहीं है कि दोस्त को तुम टैग करो कि दोस्त के साथ हुआ मेरे साथ तो ना, बेटा तेरे से ही शुरुआत हुई थी। चलो जी, तो ये चीज तो मम्मी को याद होगी। तो ये हुआ हमारे पास। तो बेटा ये चीज है, शांत करना है बच्चा, आप उसे प्यार से काम कर रहे हो या उसमें प्रेशर डाल रहे हो, वो आपका काम है बाबू। दोनों केसेस में आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं, क्वेल करना। उसके लिए ऐसा ही वर्ड एक हमारे पास गर्मा गर्म है बेटा, 33, रिप्रेस करना। अच्छा अब आप बोलोगे, अब आप बोलोगे फिर से हेडिस तो भाई मेरी स्क्रीन मत लगा, ये वाली स्क्रीन यहाँ। अब बोलोगे रिप्रेस करना, बेटा रिप्रेस करने का भी मतलब सेम है। रिप्रेस करने का मतलब हुआ to not allow something, specially feelings, आपकी भावनाएं टू बी एक्सप्रेस्ड, भावनाएं एक्सप्रेस मत होने दो। मैंने बोला ना, तो ये चीज है, इसलिए मैंने ये एग्जांपल लिखा जो मैं अभी आपको कह रहा था। He repressed a sudden desire to cry, मतलब मन कर रहा है कि थोड़ा आज दो पल रो लिया जाए, लेकिन फिर मम्मी की वो प्यार वाली झप्पी भी याद है कि वो झप्पी इतनी खतरनाक होगी कि अजगर माफ करे, ठीक है वो वाली। तो आपने क्या किया, अपना जो रोने वाला जो सांस आ रहा था आपका, आपने उसको रिप्रेस कर दिया। सो बेटा आपने उसको रिप्रेस, कहता यही मामला दबा दो, ठीक है, सुबकियां ले रहे हैं, सुबकना बोलते हैं ना शायद उसको, सुबक रहे हैं आप अंदर अंदर, लेकिन रो नहीं पाएंगे छोटे। इसी चीज के लिए वर्ड होता है बेटा सप्रेस, प्रेस। तो रिप्रेस सप्रेस दोनों का मतलब सेम है बेटा, मामला यही दबा दो। अगला वर्ड हमारे पास अब मैं आगे कराता हूं बेटा, वो है स्टाइफल। स्टाइफल का भी मतलब होता है मेरे बच्चे किसी चीज को होने से रोकना, किसी चीज को एक्सप्रेस होने से रोकना, किसी चीज को होने से रोकना, stifle. Stifle, he stifled a cough, yawn, scream और स्नीज। कई बार हमें लगता है यार छीकेंगे नहीं, क्योंकि छीकेंगे तो बेइज्जती हो जाएगी, और अपन ये ऐसे कर लेते हैं हम छींक रोक, हालांकि छींक रोकनी नहीं चाहिए, लेकिन छींक भी तो नहीं सकते, क्यों? क्योंकि एक आम छींक होती है, जैसे लड़कियां नहीं, लड़कियां जो, जब छींक मारते हैं ना ऐसे करते, लड़के ऐसा नहीं करते, लड़के अच्छी भाई साहब इतने में पूरा क्राउड सीधा उस मूवी में हो या कहीं भी हो सीधा उस पर क्राउड है। तो वो क्या करते हैं ना, छींक को कंट्रोल करते हैं। और कई बार छींक को कंट्रोल करने का नुकसान क्या होता है ना, वो आवाज को रोक नहीं पाते तो फिर और ज्यादा आवाज में छींक निकलती है। मतलब ये होता है भैया, जब भगवान ने बिल्कुल ठान रखी हो ना कि तुम लौंडे सिंगल आए तो सिंगल ही जाओगे, तो ये हरकतें तब होती है। तो बेटा शी स्टाइफल्ड अ कफ या यॉन या स्क्रीम या स्नीज, तो स्टाइफल का मतलब है उस चीज को क्या करना, होने से रोकना, प्रिवेंट करना, ठीक है, उसके लिए भी आप स्टाइफल वर्ड का यूज करते हो। इंटरेस्टिंग है, याद आएगा बेटा। अब दूसरी चीज, मतलब उस चीज को होने से आप रोक रहे हो, इसीलिए बेटा ये स्टाइफल वर्ड यूज किया है। डिमोलिश, बेटा डिमोलिश के एक नहीं दो मतलब होते हैं बाबू, तो 36 और 37 आपके गुरु ने इसको नाम दे दिया। सर 36 37 कैसे, दो मीनिंग क्या होते हैं? एक तो होता है बेटा डिमोलिश करना, जैसे किसी बिल्डिंग को नष्ट कर रहे हो आप, किसी चीज को नष्ट करना, खत्म ही कर देना, जैसे यहां पर आप चीजों को होने से रोक रहे थे ना बेटा, सो डिमोलिश इसलिए इसका सिनोनिम बोल दिया गया। तो पहला इसका मीनिंग होता है बाबू to completely destroy a building, specially in order to use the land for something else. पूरी की पूरी ध्वस्त करना, हिंदी बोलेंगे तो आपने पूरी बिल्डिंग को नष्ट कर दिया, डिमोलिश कर दिया पाजी। So a number of houses were demolish so that the supermarket could be built. अगला दूसरा मीनिंग क्या हुआ, ये सेकंड डी है बेटा, एफ नहीं। दूसरा मीनिंग क्या हुआ, to prove that an argument और थ्योरी is wrong. Demolish कर दिया उसने मेरे आर्ग्यूमेंट को, खारिज कर दिया, खारिज करना भैया। She, he completely demolished all her arguments, उसके आर्ग्यूमेंट्स को उसने खारिज कर दिया, डिमोलिश किया, चीजों को दबा दिया, खत्म कर दिया। इसलिए बेटा ये वर्ड भी इसका सिनोनिम बनके तैयार। बेटा डिवास्टेट करना, डिवास्टेट करना सर क्या है इसका मीनिंग, आ जाओ बेटा जानते हैं। डिवास्टेट करना, डिवास्टेट का भी मतलब होता है टू कॉज ग्रेट डैमेज और सफरिंग टू समथिंग, किसी को बहुत खतरा या डैमेज पहुंचाना, ठीक है, उस चीज को खत्म कर देना, नष्ट कर देना, दबा देना, उसके लिए बेटा वायलेंटली डिस्ट्रॉय कर देना। So waves of corporate down size जो आ रहा है, कॉर्पोरेट में डाउन साइज जो आ रहा है, डिवास्टेट एम्प्लॉय मॉरल, तो अब एम्प्लॉय घबरा गए, उनके मॉरल को, उनके आत्मविश्वास को तोड़ दिया, खत्म कर दिया। तो डिवास्टेट करना, ठीक है, डिवास्टेट करना, सब कुछ खत्म कर देना, उसके लिए ये वर्ड यूज किया जाता है बाबू। आगे देखिए मेरे भैया, क्वैश कर दो चीजों को, अगर आप क्वैश कर रहे हो, ठीक है, मतलब कोई चीज चल रही थी ना ऐसा, अच्छा क्वैश ऐसा नहीं होता है जैसे कई बार आपका ही मन होता है, आप जा रहे हो और कहीं आ, हाँ कैन पड़ी हुई है, कोक की कैन है सपोज करो, तो आप सीधे सीधे नहीं जाएंगे, उस पर कूदेंगे, अच्छा आवाज आनी चाहिए ना, तो ऐसा ही कुछ देखना, क्वैश जैसे क्रैश करते हो ऐसे ही क्वैश, जैसे कुचलते हो ना, तो क्वैश करने को ऐसे याद रखना, to say officially that something और स्पेशली एन अर्लियर ऑफिशियल डिसीजन जो पहले माना जाता था अब वो नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा, अब वो नहीं माना जाएगा, तो उस चीज को आपने क्या कर दिया, क्वैश, खत्म।
नलीफाई जैसे वर्ड यूज होता है, कौन सा बच्चा ये? अरे मेरे बच्चे, चलो जो भी आपका नाम है, मैं आपका नाम पढ़ना भूल गया, बहुत अच्छे से आपने इस वर्ड को पहचाना, जैसे नलीफाई वर्ड यूज होता है। सो हिज कन्विक्शन वाज क्वैश्ड, उसका जो कन्विक्शन था वो क्वैश कर दिया गया इस ईयर में। तो क्वैश का मतलब होता है मेरे बच्चे चीज को मानने से नकार देना, या जो चीज पहले मानी जाती थी अब नहीं मानी जाएगी, नलीफाई जिसको हम बोलते थे, ठीक है, उस चीज को लिए आप ये वर्ड यूज करते हो मेरे बच्चे, क्वैश करना, ठीक है। तो आसानी से हुआ यहां पर क्वैश। तो जरा चीजों को पढ़े तो हम ये चीज यहां पर पढ़ेंगे। अगला एक वर्ड हो रहा है मेरे बच्चे, एक्सटिंग्विश करना। एक्सटिंग्विश के दो मतलब होते हैं बेटा। एक तो एक्सटिंग्विश होता है बुझाना, बुझाना, जैसे आपके पास मोमबत्ती है, आपने बुझा दी, so to stop a fire जब जल रही है, ठीक है, आपने ये बोल दिया बुझाना, वेरी गुड। दूसरा बेटा टू स्टॉप और get rid of, get rid of होता है छुटकारा पाना, किसी भावना से, किसी फीलिंग से एक्सटिंग्विश कर देना। Nothing could extinguish his love for her, उसके प्यार को कोई कम नहीं कर सकता। होता नहीं है जैसे कि बिटिया वहां कर ले शादी, नहीं पापा मैं राहुल से प्यार करती हूं और इस प्यार को कोई ठुकरा नहीं सकता। बेटी लड़के का सीजीएल निकल चुका है, बस ज्वाइनिंग लेटर आना है, ठीक है पापा तारीख पक्की कीजिए, कहानी खत्म। ठीक है बेटा, आप इन्हें क्या कहते हैं, ये क्या यार, अभी अभी तो लड़की कह रही थी nothing could extinguish my love for him, for Rahul, और अब कह रही है ठीक है पापा, जज्बात पलट गए, हालात पलट गए, तो बेटा अब चाहती है गेट रिड ऑफ, छुटकारा पाना। तो वो जो चीजें यहां पर होती है, या लड़के भी ऐसा हो सकते हैं, ये नहीं कि लड़कियां बुरा मान जाए सर लड़कियों के लिए क्यों बोलते हो, लड़के भी तो ऐसा करते हैं, ऐसा नहीं है बेटा, लड़के कम करते हैं, लड़कियां ज्यादा करती हैं, ऐसा देखा गया है, ठीक है। अरे मजाक कर रहा हूँ, ऐसा नहीं भैया, कोई भी करे गलत बात है, ठीक है भैया, कोई भी करे गलत बात है। तो उसके लिए हमने इसको यूज किया। तो एक्सटिंग्विश का जो मतलब होता है वो चीजों को क्या करना होता है, खत्म करना है, छुटकारा पाना, उसके लिए आप ये वर्ड यूज करते हो। तो दो टाइप के बेटा इसके मीनिंग है, ठीक है। आइए बाबू अब आपसे करते हैं। तो हमने बोला पुत्र जी क्या क्या मीनिंग है, डिवास्टेट करना, और क्या मीनिंग बोला मैंने, क्वैश करना, और क्या बोला भाई मेरे, काम डाउन है। ये है बेटा क्लैप डाउन, क्लैप डाउन चीजों को सेटल करना, खत्म करना, बिल्कुल जैसे ही सेटल करना, चीजों को क्विट खत्म करना, और एक्सटिंग्विश करने के दो मीनिंग है, इसलिए इसको 43 और 44 का मैं मीनिंग दे रहा हूं बेटा, ठीक है। चलो भैया जी एक बार पढ़ो, क्या है, quell, suppress, suppress, stifle, demolish, devastate, quash, clap down, settle, quiet और एक्सटिंग्विश। देख लो कितनी बढ़िया बढ़िया वोकैब आपको याद हो रही है। अब भी मुझे बच्चे जब मैं कहीं जा रहा होता हूं तो मिलते हैं और पूछते हैं सर वोकैब कैसे याद करूं, बता दो। मेरा भी मन वही करता है मम्मी वाला, आ एक बार बाहर आ, टेंट के बाहर आ, अभी तेरे को धो के लाऊं। अबे निकम्मे 49 क्लास हो जाएंगी जरा आज, और प्राउड की बात है, कल पचास नंबर की क्लास होगी तो सभी माताओं से, सभी बहनों से, सभी भाइयों से, सभी बुज़ुर्ग व्यक्तियों से सबसे आवेदन है कि कल भारी से भारी संख्या में भंडारे में आए। छः बजे भंडारा लगेगा भैया कल शाम को छः बजे तैयार रहिएगा। कल छः बजे होगी बेटा क्लास, ठीक है ना? कल पचासवीं क्लास है तो सभी अपना, ठीक है, सबको <clears throat> घर में सबके हाथ में फ़ोन देके लाइव रखें। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं बेटा इसके antonyms. Forty five forty five agitate, sir agitate इसका एंटोनिम है। एजिटेट का मतलब क्या होता है मेरे बच्चे? वहाँ आप चीज़ों को खत्म कर रहे थे, यहाँ आप चालू कर दो, मतलब किसी को चिंता में डाल देना, <laughs> किसी को गुस्सा दिला देना। वहाँ तो शांत कर रहे थे, यहाँ गुस्सा दिला दो, उल्टा एजिटेट कर दो। एजिटेट करने का मतलब होता है I didn't want to agitate her by telling her, यार मैं उसको बता के आपको चिंतित नहीं करना चाहती थी। मम्मी को होता है ना, जब पम्मी पम्मी को पापा से बात छिपानी होती है तो मम्मी ऐसे ही कहती है अंत में पापा को डायलॉग, अरे आप तो इतने मेहनती हैं, ठीक है, क्या हो गया बेटा, ये एक एड चलेगा मेरे मेरे बच्चे, मेरे पास इसका कोई सॉल्यूशन नहीं। देखो एजिटेट का मतलब हो गया चिंता में। मैंने बोला to make someone feel worried और angry, I didn't want to agitate her by telling her. तो ये डायलॉग मैं बोल रहा था कि मैं आ, आपको या उस लड़की को बता के चिंता में नहीं डालना चाहता था। इसी में मैंने बोला मम्मी का ही फेवरेट डायलॉग होता है, जब पापा से कोई बात छिपानी होगी छिपा लेगी, और बाद में जब पापा को बात पता चलेगी, पापा कहेंगे मुझे क्यों नहीं बताया गया ये बात, तो बोले कि मैं आपको बता के ना चिंता में नहीं डालना चाहती थी। आप सुबह से शाम तक वैसे ही इतनी मेहनत करते हो, घर की इतनी चिंता करते हो, कमाते हो, सब कुछ हमारे लिए ही तो कर रहे हो, अपना तो आपने आज तक सोचा तक नहीं। अब जो व्यक्ति हमारे लिए इतना कर रहा हो उसको मैं ये बात बताकर मैं चिंता में नहीं डालना चाहती थी। और पापा इतने में पिघल जाते हैं क्योंकि मम्मी ने जो पहली तीन चार बातें वो तारीफ वाली फेंक दी ना, बस आप ही हो, आप ही घर के करता धरता हो, आप सुबह से शाम तक मेहनत करते हो, हमारे लिए इतना सोचते हो, फलाना ढिमकाना। पापा इतने में <clears throat> कहता मैं छोटी सी बात बता के आपको चिंता में डाल दी। पापा कहते हैं हाँ ये भी बात है, चलो छोड़ो खैर। तुरंत भैया जी मैं बता रहा हूँ कसम से, मम्मी दिखती सीधी है लेकिन होती नहीं भैया, चेक करना, आप बड़े, अभी तो छोटे बच्चे हो बेटा, बड़े हो जाओ फिर आपको समझ आएगा। जो जो सर कह रहे थे ना बात गजब की थी, पूछ लेना मम्मी से, मम्मी इतनी सीधी नहीं होती है भैया, ठीक है, माँ माँ होती है पगले। अगला है तो बेटा ये जो <laughs> एजिटेट होता है, ठीक है, ये जो एजिटेट होता है, हाँ तो वो चीज है, कहता है आई डिडंट वांट टू। अच्छा मम्मी का एक और डायलॉग मेरे को याद आ रहा है, कहता है हाँ मैंने आज तक तेरे बाप की नहीं सुनी, तू है कौन बे। ये डायलॉग कभी मारा है तुमने? जब मम्मी को तुम उल्टी ऊँची आवाज में नहीं बोल जाते हो या कुछ कह जाते हो तो मम्मी नहीं कहते हैं ऊँची आवाज तो मैंने तेरे बाप की नहीं सुनी, तू कौन है बे। और फिर तुम चुपचाप सुनो यार बात में तो दम है माँ की, ठीक है ना। ये कॉमन डायलॉग है, कभी ना कभी मम्मी जरूर सुनाएगी, ठीक है, लेकिन जब ये डायलॉग तब सुनाएगी जब पापा घर पे ना हो, और पापा होंगे तो अरे ये तो मेरे पति परमेश्वर है, क्या हुआ थोड़ा ऊँचा बोल गए तो क्या फर्क पड़ता है बेटा। और जब वो नहीं होंगे तो फिर अलग ही डायलॉग चलता है और तुम अलग ही हो। चलो बेटा ये क्या करती है मम्मी, ये करती है बेटा स्टायर। स्टायर का मतलब <laughs> स्टायर मारना जो आप बोलते हो ना, स्टायर का मतलब एक अलग अगर आप मीनिंग देखेंगे तो उसका मीनिंग निकल के चलता है बेटा चीजों को और थोड़ा सा क्या करना, तो अगर स्टायर करो तो चीजों को बढ़ा रहे हो, शांत नहीं कर रहे हो, ठीक है। असिस्ट करना बेटा, असिस्ट करने का मतलब क्या होता है? असिस्ट करना तो मतलब उस चीज को बढ़ावा दे रहे हो। वहां तो चीजों को क्या कर रहे थे, जबरदस्ती खत्म कर रहे थे, यहां चीजों को क्या कर रहे हो, बढ़ावा दे रहे हो। यहां तो चीजों को उल्टा बढ़ा रहे हो, बढ़ावा दे रहे हो, तो बढ़ावा देने का मतलब हो गया मेरे बच्चे और चीजों को सहायता दे रहे हो, इसलिए बेटा हेल्प भी इसका एंटोनिम बना। फोमेंट करना बेटा, फोमेंट करने का भी मतलब यही होता है, मैंने बता दिया, to cause trouble to develop. The song was banned on the grounds that it might foment racial tension. Foment करा, जैसे एनिमल मूवी फोमेंट करती है बेटा क्रिमिनल एक्टिविटीज को। एनिमल मूवी आपने देखी होगी, जो सामाजिकता से उसका कोई लेना देना, भूम भा भूम भा, पता ही नहीं, समझ ही नहीं आ रहा क्या हो रहा। तो फोमेंट उस तरीके से अब वर्ड को यूज किया जाता है। इंसाइट करना मेरे बच्चे ये भी होता है किसी को उकसाना। इंसाइट करने का भी मतलब होता है मेरे बच्चे किसी को उकसाना, तो to encourage someone to do और फील समथिंग, ठीक है, किसी को उकसाना। तो she was expelled for inciting her classmates to rebel against their teachers. तो होता नहीं है घर, uh, जो क्लासरूम होता था उसका एक लीडर बनता था, वो क्लास को उकसाता था, मैं कह रहा हूं हम इस टीचर से नहीं पढ़ेंगे जो नया है, हमें पुराने वाला मैथ्स टीचर चाहिए, क्या दोस्तों तुम मेरे साथ हो? पर दोस्त तो हैं ही लौंडे अपने, हाँ हाँ हम तुम्हारे साथ हैं। इतने में ही टीचर किसी दूसरे ने बात सुन ली, उसको गिरेबान पकड़ ली, कहता सर ये इंसाइट कर रहा था, बच्चों को उकसा रहा था, कहता पढ़ेंगे तो पुराने वाला टीचर चाहिए वरना नहीं पढ़ेंगे उसको। और उसको आज तक मैथ की क्लास में बैठा नहीं होगा वो भाई साहब, उसको मतलब ही नहीं चला मैथ से, क्या है लीडर बनना है बस, क्यों खामा खा मजा आता है साला, अलग ही चल रहा है। और वो चुल भी इसलिए कि दो चार पीरियड ही खराब कर दिए टीचर, हमें वही टीचर चाहिए। और फिर पता है कान में से क्या पूछता है, ये भाई साहब आज तो परेशान कर दिया इसने, एक मिनट रुकना बेटा, फिर मैं आपको करता हूं स्टोरी को पूरा ये वाला। फिर उसकी अलग ही लेवल पे जाती है। तो इंसाइट जो वर्ड मैं कह रहा हूं, ये वर्ड, इस वर्ड का मतलब है उकसाना। और उकसाने से अगर आप इस वर्ड को रिलेट करोगे, उकसाना मैंने बोला वही चीज, जब भी क्लास में स्कूल टाइम में कोई भी मैथ्स टीचर ज्यादातर अगर चेंज हो जाता था तो एक लीडर बनता था, बच्चों में से उठता था और कहता था भाइयों हमें पुराने वाला टीचर चाहिए, नए वाला टीचर अच्छा नहीं पढ़ाता है, क्या तुम मेरे साथ हो? सारे बच्चे बेचारे भोले भोले होते थे, हाँ हाँ भैया हम तुम्हारे साथ हैं, धावा बोल देंगे। तो जैसे ही नए टीचर आएंगे, हाँ कोई नहीं पढ़ेगा, पढ़ने से मना कर दो, सारे इकट्ठा होंगे, प्रिंसिपल ऑफिस में चलेंगे, चलोगे ना भाइयों, हाँ हाँ, तो हमें पुराने वाला टीचर ही चाहिए, हाँ हाँ। और पता है वो बार बार क्यों कह रहा पुराने वाला टीचर, पुराने वाला टीचर, क्योंकि निकम्मे को उसको नाम तक भी नहीं पता पुराने टीचर को, क्योंकि मैथ्स का तो लेक्चर ही अटेंड नहीं करना, उसको फर्क नहीं पड़ता है, आ रहे हैं जा रहे हैं, उसको किसी टीचर के ज्यादातर नाम तक भी नहीं पता है। कहता वो पुराने वाले टीचर का नाम क्या था, कहता अच्छा हाँ, कहता क्या पता प्रिंसिपल पूछ ले भाई, पता होना चाहिए। ऐसे लोंडे, इनका कोई काम नहीं होता, इनका काम होता है सिर्फ उकसाने का। बस क्लास में हू हल्ला रहेगा, मजा आएगा, दो तीन पीरियड क्लास कैंसिल हो गई, बाहर प्रिंसिपल रूम के सामने खड़े हो गए हैं, ठीक है, और हाँ सबसे आगे खड़ा रहेगा लौंडा, सर हमें हमारे मैथ्स टीचर पुराने वाले चाहिए, ठीक है। अगर प्रिंसिपल बेहतरीन हुआ तो ये पूछ लिया कितने चैप्टर कराए हैं पुराने वाले ने, तिगड़ तिगड़ तिगड़, उतने में तो खत्म है बाबू, क्योंकि उसको पता ही नहीं है, उसको पता ही नहीं है टॉपिक कौन से चल रहे थे, कितना सिलेबस हो गया, उसको कोई मतलब नहीं है। कहता पुराने वाला टीचर सही है सर, खत्म। और ऐसे में पुराने वाला टीचर मैम हो, भाई साहब नशे काट ले लौंडा, कहता हमें मैम चाहिए सर। फिर ये नहीं कहेगा पुराने वाला टीचर, टीचर नहीं, फिर कहता है हमें मैम चाहिए बस, दुनिया एक तरफ स्कूल एक तरफ, मैथ्स वाली मैम चाहिए सर, वो बहुत अच्छा समझाती थी। ये चीजें छिछोरे लौंडे अपने पास इकट्ठे हो रखे हैं बेटा, तो वो चीज बनती है यहां पर जो वर्ड मैं कह रहा हूं कि उकसाते हो जब आप चीजों को इंसाइट करते हो। अगला बेटा ऐसे ही मतलब होता है इंस्टिगेट करना, टू कॉज एन इवेंट और situation to happen by making set of activities और फॉर्मल प्रोसेस बिगिन। मतलब कोई भी चीज अगर आप इंस्टिगेट कर रहे हैं, जैसे हो गया, ठीक है, तो उस चीज को क्या कर रहे हो, एन इवेंट और सिचुएशन को हैपन, वो चीज उसकी वजह से हो रही है, इंसाइट कर रहे हो बेटा उस चीज में, ठीक है, इंस्टिगेट कर रहे हो। The government will instigate new measures to combat terrorism. अब देखो इंस्टिगेट के मतलब शुरुआत करेगी गवर्नमेंट, क्या करेगी बेटा, शुरुआत करेगी, तो उस चीज को क्या करेगी, इंस्टिगेट करेगी, शुरुआत करेगी। आप इसके लिए आप ये वर्ड यूज करते हो इंस्टिगेट। अगला वर्ड कहां हो गया भैया, ये रहा। आ जाओ एक बार रिवाइज करें बेटा। अब तक तो मीनिंग था शांत करना, अब है मीनिंग उल्टा। उल्टा मतलब शांत नहीं करोगे आप, एजिटेट करोगे। एजिटेट करने का मतलब क्या हुआ, आप उकसाओगे, आप स्टायर करोगे, असिस्ट करोगे, हेल्प करोगे, फोमेंट करोगे, इंसाइट करोगे। प्रोवोक भी होता है बेटा उकसाना, ये सबको पता होगा। नरिश करना भी होता है उकसाना, नरिश करना होता है ना, उकसाने से रिलेट करता है। और इंस्टिगेट भी होता है उकसाना। बाबू इसको याद रखिएगा। खत्म सर। चलो भाई दुकान बढ़ाने का समय हो गया, हम वोकैब की दुकान बढ़ाते हैं। टेस्ट नहीं होगा क्योंकि आपको पता है अभी थोड़ा सा मैं बिजी चल रहा हूं, तो एक दो क्लास से आपका टेस्ट रुकेगा, बस एक दो क्लास तक टेस्ट रुकेगा बाजी, फिर दोबारा से टेस्ट भी आपका हुआ करेगा, बेफिक्र रहिएगा। थोड़ा सा बेटा मैं अभी एक्सट्रीम बिजी चल रहा हूं, तो आप ये वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू आप खरीद लीजिए। तो टेस्ट को मैं अभी नहीं बना पा रहा हूं, कल बनाऊंगा टेस्ट, ठीक है, कल की क्लास में करेंगे, कल की क्लास का टेस्ट भी बना दूंगा। तो अभी थोड़ा सा मुझे टेस्ट कराने का टाइम नहीं मिल रहा, लेकिन मैं नहीं चाह रहा क्लास किसी भी वजह से कैंसिल हो। हफ्ते में आपकी चार क्लास तो हो ही हो, तो इसीलिए मैंने क्लास अभी रखी है जिसका टाइम चेंज है, लेकिन कल से टाइम चेंज नहीं होगा, कल शाम को छः बजे ही मिलेंगे। ये वॉल्यूम वन है जो बेटा लेनी है आपको, ये वॉल्यूम टू है, दोनों वॉल्यूम्स में याद कराऊंगा। वॉल्यूम वन अच्छी खासी करा चुका हूँ, वॉल्यूम टू पे हम अब बातचीत करेंगे, तो कल मुलाकात करेंगे। कल भी पचास साठ सत्तर अस्सी जितने वर्ड हमारा मन करेगा उतने याद करेंगे। खुश रहिए, आबाद रहिए, माँ बाप के रिस्पेक्ट कीजिए और हंसी मजाक से परे एक सीरियस बात यह है मेरे बच्चे, पढ़ते रहिए हर चीज को अपने अनुसार। वोकैब है उसको मस्ती मजाक में पढ़ोगे तो याद रहेगी, ज्यादा सीरियस होकर पढ़ोगे वर्ड भूल जाओगे। लेकिन बी सीरियस, पढ़ाई के लिए सीरियस रहो, पढ़ो मस्ती मजाक में भले ही वोकैब को, ग्रामर सेक्शन उसको सीरियसली पढ़ो, प्रैक्टिस अपनी सीरियसली करो और रिवीजन जरूर कीजिएगा बेटा। ये हंसी मजाक से परे बात बोल रहा हूं, वरना आज हंस हंस के पढ़ रहे हो, परमपिता परमात्मा ना करे कि आप फेल हो जाओ या कम नंबर आ जाए या थोड़े से नंबर से रह जाओ, बेटा अगले साल हंसना भूल जाओ।
क्योंकि बहुत सारे बच्चे होंगे जो कहेंगे सर छोड़ना, सीरियसली पढ़ा दिया करो। अगर मैं क्लास की सीरियसली पढ़ाऊं तो इस क्लास को मैं 10 मिनट और छोटा कर सकता हूँ बेटा। और अब अगर ये कहूँ कि पूरे दिन से बच्चा फ्रस्ट्रेट है, चलो वोकैब के साथ साथ थोड़ा मजाक में पढ़ लेगा, लेकिन ये मजाक, ये मस्ती, ये हंसी के साथ पढ़ना उसी बच्चे को अच्छा लगता है जिसका फर्स्ट अटेम्प्ट है। जो फेल हो चुका है वो हंसता है, बट कहीं ना कहीं दिल के किसी कोने में उसको एक, एक अजीब सा एक दुख है। और दुख क्यों है कि काश इतना ही सीरियस में पिछले साल पढ़ लिया होता। तो दुख भूलना बहुत टफ होता है, कोशिश कीजिए, बट प्लीज़ ये मैं आपको आने वाला फ्यूचर बता रहा हूँ, बी सीरियस, वोकैब को रिवाइज कीजिएगा। मैं अभी इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, आप उसको रिवाइज कर लीजिएगा। अभी 2 मिनट में कर रहा हूँ, ठीक है, चलिए। और वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2 अभी आउट ऑफ स्टॉक, शायद दोनों बुक, दोनों बुक आउट ऑफ स्टॉक चल रही है, ठीक है, तो 1-2 दिन में आ जाएगी, जैसे ही आ जाएगी आप ले लीजिएगा। और कल 11 बजे एक धमाकेदार वीडियो आ रही है, उसको जरूर देखिएगा और शेयर कीजिएगा, आपको वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। 11 बजे यूट्यूब पर आएगी, कल शाम को 6 बजे तो होगी, 11 बजे कल सुबह यूट्यूब पर आएगी। थैंक यू सो मच बेटा, बाय बाय, टेक केयर।